अस्सलामुअलैकुम। बकरीद आने वाली है तो हमें कुछ ऐसी रेसिपी चाहिए जिसे बनाना भी आसान हो और इसका टेस्ट भी औसम हो। तो आज हम स्टू बनाने की इजी और क्विक रेसिपी आपको देंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए स्टू बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर एक प्रेशर कुकर ले लेना है। हम इसमें वन थर्ड कप तेल डाल देंगे और तेल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें कुछ साबुत मसाले डालेंगे। दो तेज़पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची, दो से तीन छोटी इलायची और दो से तीन लौंग। और इसी के साथ हम यहाँ पर पंद्रह से बीस काली मिर्च डाल देंगे और इसे हमें थोड़ी देर के लिए तेल में सौते कर लेना है, जिससे सारे मसालों का फ्लेवर तेल में रिलीज हो जाए। तो अब हम यहाँ पर पाँच मीडियम साइज प्याज डाल देंगे, जिसे हमने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। प्याज को हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हमें प्याज को गोल्डन होने तक के फ्राई नहीं करना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। तो इसी के साथ हम यहाँ पर एक टेबल स्पून चॉप किया हुआ अदरक डाल देंगे और पंद्रह से बीस लहसुन के क्लोव्स डाल देंगे। आप चाहे तो लहसुन को चॉप करके भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें पाँच से छः सूखी लाल मिर्च और पाँच से छः हरी मिर्च डाल देंगे। आप यहाँ पर दोनों मिर्च को मिलाकर इसमें डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए हमने प्याज को थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लिया है। हमें यहाँ पर प्याज को गोल्डन फ्राई नहीं करना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए इतना ही तक के हमें इसे फ्राई करना था। तो अब हम इसमें आधा के जी मीट डाल देंगे। हमने यहाँ पर बड़े का मीट लिया है, आप चाहे तो यहाँ पर mutton में भी बना सकते हैं। और अब हम इसमें नमक डाल देंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। और इसे हमें चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। सारी चीज़ें हमने यहाँ पर साबुत डाला है, क्योंकि हम यहाँ पर sabut masale ka stew बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट या मिर्च का पाउडर इस्तेमाल नहीं किया है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसे गला लेंगे। तो हम यहाँ पर आधा कप पानी डाल देंगे और एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इससे ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, क्योंकि मीट जो है अपना पानी भी रिलीज करेगा। तो अब हम इसे लिड से कवर कर देते हैं और हाई फ्लेम पे हमें इसमें एक प्रेशर आने देना है। जैसे ही इसमें एक प्रेशर आएगा हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हमें इसे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए पका लेना है।
तो ये देखिए, हमने इसे बीस मिनट के लिए पकाया था। यहाँ पर मीट जो है अच्छे से गल चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे हमें इसे जो भी एक्स्ट्रा पानी दिखाई दे रहा है इसके पानी को हमें ड्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हम आपको दिखा दें कि मीट जो है कितने अच्छे से गल चुका है। ये देखिए, एकदम परफेक्टली डन है। बहुत सारे लोग स्टू में टमाटर या फिर दही वगैरह डालते हैं, लेकिन आज हम इसे बिना दही और बिना टमाटर के बनाएंगे, फिर भी इसका टेस्ट बहुत ही औसम होता है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस मेथड से। जब आप इसे एक बार इस मेथड से बना लेंगे तो बार बार आप इसे इसी मेथड से बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर इसे हमने अच्छे से भून लिया है। तो अब हम इसे खाने के लिए गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं।
तो बकरीद आने वाली है, आप इस इजी और क्विक रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसानी से और बहुत कम मसालों के साथ बनकर तैयार हो जाता है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर प्लेन दाल चावल के साथ खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, प्लीज़ मेरे Instagram पेज और Facebook Page को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। हम उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।